थ्योरम नंबर 9.4 देखिए इस थ्योरम का स्टेटमेंट क्या है? The line drawn through the centre of a circle to bisect a chord is perpendicular to the chord. तो हमें इस थ्योरम में क्या बोला गया है? देखिए, अगर हम किसी सर्कल में, ठीक है, उसके सेंटर से एक ऐसी लाइन ड्रॉ करते हैं जो सेंटर से पास होती है और कोड को बाइसेक्ट करती है, ठीक है, तो वो जो लाइन सेगमेंट होती है वो कोड के परपेंडिकुलर होती है, ये हमें प्रूफ करना है, ठीक है। तो सेंटर से जो हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं जो कोड को क्या करती है, बाइसेक्ट करती है, जो कोड को क्या करती है, बाइसेक्ट करती है, वो को वो लाइन ए बी के क्या होगी, कोड के परपेंडिकुलर होगी, ये हमें प्रूफ करना है, ठीक है। तो देखिए गिवन में हमारे पास क्या क्या गिवन है वो लिख देते हैं। गिवन में हमारे पास क्या गिवन है, a circle with centre O, एक सर्कल हमें गिवन है जिसका सेंटर क्या है, ओ है। A B is a chord, और ए बी क्या है, एक कोड है, ठीक है। और क्या गिवन है, एक सेंटर से एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए, सेंटर से एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए जो इस कोड को क्या करेगी, बाइसेक्ट करेगी। तो हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, O P is a line which bisect A B. देखिए O P, line O P, line segment, line segment O P, ये कैसी लाइन है ओ पी, जो सेंटर से पास होती है, and line segment O P bisect, bisects किसको बाइसेक्ट करती है ये, ए बी को, ए बी को बाइसेक्ट करती है। That is, इसका मीनिंग क्या होगा, बाइसेक्ट का meaning that is A P is equal to क्या है, बी पी। ए पी और बी पी ये दोनों क्या है, इक्वल पार्ट है, ठीक है, समझ में आ गई। Okay, to prove, to prove इसमें हमें क्या प्रूफ करना है, टू प्रूव, प्रूफ क्या करना है हमें, देखिए, the line drawn through the centre of a circle to bisect a chord is perpendicular to the chord. तो हमें प्रूफ क्या करना है, ये जो ओ पी लाइन है जिसने इस कोड को बाइसेक्ट किया हुआ है, ये लाइन इस कोड के परपेंडिकुलर है, ये हमें प्रूफ करना है। तो प्रूफ में हम क्या लिख सकते हैं, O P is perpendicular, O P is perpendicular to A B, ये हमें प्रूफ करना है, ओ पी ए बी के परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो देखिए इसमें थोड़ी सी कंस्ट्रक्शन भी कर लेते हैं। कंस्ट्रक्शन क्या करेंगे इसमें, देखिए इसमें कंस्ट्रक्शन क्या होगी, O A and O B को ज्वाइन करना है, ठीक है। तो ओ ए को, ओ ए को एंड ओ बी को दोनों को क्या करना है, हमें ज्वाइन करना है। तो ये हमारी क्या होगी इसमें कंस्ट्रक्शन। तो कंस्ट्रक्शन में लिख देते हैं join, join O A and O B, O and O B को ज्वाइन करेंगे, ठीक है। अब देखिए हमें इन दोनों एंगल को 90 90 डिग्री शो करना है, इसको और इसको, तभी ओ पी क्या हो सकता है, ए बी के परपेंडिकुलर। तो इन दोनों एंगल को 90 90 कैसे शो करेंगे, ठीक है। तो देखिए हमें दो चीज़ें चाहिए। अगर हम इन दोनों एंगल को 90 90 शो करना चाहते हैं तो हमें दो इक्वेशन बनानी पड़ेंगी। एक इक्वेशन में क्या शो करना पड़ेगा, this angle is equal to this angle, और दूसरी इक्वेशन में हमें क्या शो करना पड़ेगा, sum of these two angles is 180, ठीक है। अगर इन दोनों, अगर हमने इन दोनों एंगल का सम 180 शो कर दिया और इन दोनों को इक्वल भी शो कर दिया, तो इन दोनों स्टेटमेंट से हमें क्या मिल जाएगा, angle this one and this one are 90 degree, तो ये दोनों 90 90 डिग्री आ जाएँगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम इन दोनों को इक्वल शो करेंगे, उसके बाद इन दोनों का सम 180 शो करेंगे, उसके बाद इन दोनों को 90 90 प्रूफ हम कर सकते हैं। तो इन दोनों को इक्वल शो करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना पड़ेगा। तो चलिए इसका प्रूफ शुरू करते हैं। प्रूफ, तो देखिए इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है। तो लिखिए in triangle, in triangle O P A, O P A and triangle, and triangle O P B, इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करेंगे। तो देखिए दोनों में क्या-क्या हमारे पास गिवन है। देखिए हम यहाँ पर लिख सकते हैं O A is equal to O B, ये दोनों इक्वल क्यों हैं, O A and O B, radii of same circle, same circle की रेडियाई है, radii of the same circle, of the same circle, same circle की दोनों रेडियाई हैं, ठीक है। और क्या है देखिए, O P is equal to O P, O P इन दोनों ट्रायंगल में क्या है, कॉमन, तो दोनों में ये क्या है, common. And A P is equal to क्या है, B P, A P is equal to क्या है, बी पी। ये दोनों इक्वल क्यों है, क्योंकि वो हमें गिवन है। A P is equal to B P तो हमें क्या है, गिवन है।
तो देखो इन दोनों ट्रायंगल में इस ट्रायंगल की तीनों साइड और इस ट्रायंगल की तीनों साइड क्या है आपस में इक्वल। तो हम क्या लिख सकते हैं, by side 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 congruency criterion, congruency criterion, criterion triangle O A P, sorry O P A is congruent to triangle O P B. तो ये दोनों ट्रायंगल कैसे आ जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट। तो ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट आ गए। अगर ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हैं तो इनमें करस्पॉन्डिंग पार्ट इक्वल होंगे। तो लिखिए it implies that, it implies that angle, देखिए angle O P A, O P A, angle O P A किसके इक्वल आ जाएगा, एंगल ओ पी बी के, एंगल ओ पी बी के इक्वल आ जाएगा। इसे हम क्या लिख सकते हैं, इक्वेशन नंबर वन। और ये दोनों एंगल इक्वल क्यों हैं, by, by C P C T, C P C T corresponding part of congruent triangle. ठीक है, तो एक इक्वेशन तो हमारे पास आ चुकी है। कौन सी इक्वेशन, इन दोनों का इक्वल होना, ये दोनों इक्वल हैं। अब एक इक्वेशन हमें और चाहिए जिसमें इन दोनों का सम हमें 180 शो करना है। तो बताइए वो इक्वेशन कैसे हम जनरेट कर सकते हैं जिसमें इन दोनों का सम 180 होगा। तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, angle A P B and angle P B O is equal to 180। क्यों है दोनों 180, क्योंकि दोनों लीनियर पेयर हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, देखिए and angle O P A plus angle O P B, O P A and O P B, इन दोनों का सम हम क्या लिख सकते हैं, 180 डिग्री। क्यों है 180 डिग्री, क्योंकि लीनियर पेयर है, ये लीनियर पेयर है। तो यहाँ पे लिख दीजिए linear, linear pair, linear pair है इसलिए दोनों का सम क्या है 180। इसे आप क्या लिख सकते हैं, इक्वेशन नंबर 2। ठीक है, तो हमारे पास ये दो इक्वेशन आ चुकी हैं, angle O P A is equal to O P B and angle O P A plus O P B is equal to 180। अब देखिए from equation first and second, ठीक है, from, from equation first and second we get, देखिए इन दोनों इक्वेशन से हमें क्या मिलेगा, इन दोनों इक्वेशन से हमें क्या मिलेगा, angle O P A is equal to angle O P B is equal to angle 90 degree. तो इन दोनों इक्वेशन से हमें क्या मिल जाएगा, इन दोनों एंगल का वैल्यू 90 डिग्री। ठीक है, ये दोनों 190 डिग्री क्यों मिलेगा, देखिए अब समझिए। अगर मैं आपसे बोलता हूँ दो एंगल का सम, दो angle x one and x two, ये दोनों इक्वल हैं और दोनों का सम कितना है, 100 है। अब इन दोनों स्टेटमेंट से क्या कंक्लूजन निकलेगा, देखिए मैं बोला हूँ एक्स वन और एक्स टू दोनों इक्वल है और दोनों का सम 100 है, तो इसका मतलब क्या, दोनों फिफ्टी फिफ्टी हैं। ठीक है, तो इसका मीनिंग तो यही होगा ना इन दोनों स्टेटमेंट का, दोनों फिफ्टी फिफ्टी हैं। और अगर मैं ऐसे लिखता हूँ A is equal to B, A and B ये दोनों इक्वल है और इन दोनों का सम, इन दोनों का सम फोर्टी है, तो इन दोनों स्टेटमेंट से क्या कंक्लूजन निकलेगा, दोनों ए एंड बी दोनों इक्वल हैं और दोनों का सम फोर्टी है, तो इसका मतलब तो यही हुआ ना कि दोनों ट्वेंटी ट्वेंटी हैं। ठीक है, तो वही हमने कंसेप्ट यहाँ पे यूज किया इक्वेशन वन और इक्वेशन टू में। इन दोनों में हमें क्या गिवन था, इन दोनों एंगल, ये दोनों एंगल इक्वल भी गिवन थे और इन दोनों का सम 180 भी गिवन था, तो इसका मीनिंग क्या होगा, ये दोनों एंगल 90 90 के हैं। ठीक है, और अगर ये दोनों एंगल 90 90 डिग्री के हैं तो हम क्या कह सकते हैं, O P is perpendicular to A B. ठीक है, यही कह सकते हैं ना। तो क्या लिखेंगे, it implies that, it implies that O P is perpendicular to A B. ठीक है, अगर O P perpendicular to A B है तो अब हम हेंस में क्या लिख सकते हैं, हेंस, हेंस में थ्योरम का पूरा स्टेटमेंट हम यहाँ पे लिख सकते हैं। हेंस में क्या लिख सकते हैं, hence the line drawn through the centre of a circle to bisect a chord is perpendicular to the chord. ठीक है, बात समझ में आ गया।